How to overcome challenges in life, how to overcome challenges in life. Question यार ये एक ऐसा है कि अगेन इसके ऊपर ना मतलब कितने भी बात की जा सकती, कितना भी एग्जाम्पल दिया जा सकता है, ठीक है। एक मतलब आ, हम क्या बोलते हैं अभी जैसे ना सबको अपना दुख बहुत ज्यादा लगता है और दूसरे का कम लगता है, बट ना यार ये एक ऐसी चीज है जो कभी भी कंप्लीट नहीं हो सकती। आप किसी का, आप कितने भी बड़े आदमी का, अंबानी का, जेफ बेजोस का, किसका भी एग्जांपल ले लीजिए, सबकी लाइफ में परेशानी है, सबकी लाइफ में परेशानी है। कोई वर्ल्ड रिचेस्ट मैन बनने की परेशानी है किसी को, तो किसी को आज का खाना मिल जाए उसकी परेशानी है, ठीक है। लाइफ में स्ट्रगल हर किसी के हैं, टाइम के साथ में स्ट्रगल के मायने बस चेंज हो जाते हैं, बट लास्ट मोमेंट तक स्ट्रगल तो चल, चल रहा होता है। तो जो ओवरकम जो है ना यार, ये सिर्फ और सिर्फ उससे ही आता है, अपने आप को मोटिवेट रखने के लिए कि आप जो भी काम कर रहे हैं, मैं भी यहाँ पे खड़े होकर वीडियो दे रहा हूं, या फिर आप बैठ के पढ़ाई कर रहे हैं, या आपके फादर बिजनेस कर रहे हैं, आपका भाई जॉब कर रहा है, आपकी सिस्टर जॉब कर रही है, या आ, किसी की शादी हो रही है, क्यों? उसके हर चीज के पीछे जो मोटिव है उसके उस चीज को ध्यान में रखते हुए अपने आप को मोटिवेट रखना बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर आप मोटिवेटेड हैं तो ऐसा कोई भी फेलियर या ऐसी कोई भी प्रॉब्लम दुनिया में बनी ही नहीं है जिसका सॉल्यूशन नहीं है, जिसका सॉल्यूशन नहीं है। तो एग्जाम देते समय ऐसे बहुत सारी चीजें हैं, हैं जब मैंने भी ड्रॉप लिया था, जब मेरा रैंक उतना अच्छा नहीं आया था, तो ऑब्वियसली मतलब आई वाज शैटर्ड। क्यों? क्योंकि मैं बाकी चीजें नहीं करता था, मेरे फ्रेंड्स घूमने जा रहे थे, प्लेसमेंट हो रहा था और बहुत सारी चीजें हो रही थी, बहुत सारी अच्छी अच्छी चीजें हो रही थी, और मैं रूम में बैठा रहता था, मैं एक एक हफ्ते नीचे नहीं उतरता था। बहुत बार ऐसा होता था कि एक हफ्ते तक मैं नीचे नहीं उतरा था, टिफिन रूम पे आ जाता था। और जब इतना करने के बाद भी जब मेरा रिजल्ट नहीं आया था तो मुझे भी बहुत ज्यादा खराब लगा था। तो मेरे सामने दो ही तो रास्ते थे यार, या तो मैं हार मान जाऊं और घर चला जाऊं, या फिर मैं खुद एनालाइज करूं कि भैया मैंने फर्स्ट जो स्टेप लिया था कि मुझे GATE करना है, जब पहली बार मेरे दिमाग में थॉट आया था तो वो क्यों आया था, किस चीज को देख के आया था, वो चीज को अपने आप को हमेशा याद दिलाते रहना है, ठीक है। उससे आप सेल्फ मोटिवेटेड रहेंगे और कोई भी फेलियर इतना बड़ा नहीं होता है कि जिससे ओवरकम नहीं किया जा सकता।
एमटेक और पीएसयू आफ्टर GATE, यार ये जो क्वेश्चन है, अगेन ये क्वेश्चन भी ऐसा है जो आपके ऊपर, इसका क्वेश्चन कोई नहीं दे सकता, इसका, इसका आंसर कोई नहीं दे सकता, आपको खुद ही इसका आंसर देना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि हर किसी के लाइफ की इंपॉर्टेंस अलग होती है, हर किसी के लाइफ की नीड अलग होती है, हर किसी के ड्रीम्स अलग होते हैं। जैसे किसी को पीएसयू ज्वाइन करना है, जॉब करना है, पैसे कमाना है, किसी को नॉलेज चाहिए, ठीक है, किसी को अच्छा एक्सपोजर चाहिए, किसी को अच्छा कल्चर चाहिए, किसी को अच्छा, अ, एनवायरनमेंट चाहिए। हर चीज की, हर की अपनी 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 रिक्वायरमेंट होती है। तो ये GATE और पीएसयू ये एक ऐसा है जिसका आंसर बहुत ज्यादा ना आपको खुद से ही ढूंढना पड़ेगा। मैं बस इतना बता सकता हूं कि अगर आपको अच्छी अर्निंग और एक kind of well settled life चाहिए, एक नॉमिनल अर्निंग और एक वेल सेटल्ड लाइफ चाहिए तो पीएसयू है। और अगर आप लोगों को बहुत ज़्यादा नॉलेज में जाना है, आप लोगों को डिटेल्ड स्टडी करना है, पीएचडी करना है या आगे नॉलेज के लिए पढ़ना है तो एमटेक। नॉलेज आप लोगों को पीएसयू में भी मिलेगा, ऑब्वियसली आप फील्ड पे जाओगे, उतरोगे, काम करोगे, रिफाइनरी में जाओगे या, अ, मार्केटिंग में जाओगे, नॉलेज ये भी है। डिपेंड करता है आप सीखना क्या चाहते हो। पैसे तो हर कोई कमा ही लेगा यार। एमटेक अगर आप अच्छे कॉलेज से एमटेक कर रहे हो तो आपको इंटर्नशिप भी अच्छी मिल सकती है, आपको प्लेसमेंट भी अच्छा हो सकता है, ठीक है, और भी बहुत सारे पर्क्स होते हैं, वैसी जॉब भी। तो पैसे को अगर हम हटा दें तो बात आती है कि आप लाइफ में क्या सीखना चाहते हो, क्योंकि ना एक टाइम के बाद ना नॉर्मल लोगों के लिए, नॉर्मल लोगों की बात कर रहा हूं मैं, अगर आप जॉब भी कर रहे हो ना तो जो सैलरी आने की जो खुशी होती है ना वो शुरू के कुछ महीने ही होती है, उसके बाद फिर वो नॉर्मल हो जाती है वो चीजें। तो आप लाइफ में क्या सीखना चाहते हो वो उससे आपका GATE और पीएसयू का जो, सॉरी आई मीन पीएसयू और एमटेक का जो एक क्वेश्चन है उसका आंसर आप लोगों को खुद ही ढूंढना पड़ेगा। मैंने एमटेक ज्वाइन किया था बट मुझे समहाउ लगा कि नहीं, मुझे, आ, यहाँ नहीं रहना है, मुझे पीएसयू जाना है, ठीक है। मेरे अपने रीजंस थे, जैसे मुझे I want to start my earning, ठीक है, वो था, और पीएसयू जाना था, बट मुझे एक आईआईटी का फील भी लेना था। तो वहां जाने के बाद मुझे समझ में आया कि यार शायद मैं इससे ज्यादा, अ, लर्न फील्ड में कर सकता हूँ। बट मेरा ही फ्रेंड था जो मेरे साथ कंपनी में था, उसने पहले कंपनी ज्वाइन किया, बाद में उसने सेम GATE स्कोर से आईआईटी मुंबई ज्वाइन किया। तो सब तरीके के लोग हैं, आपको लाइफ में क्या चाहिए वो आपको बैठ के एनालाइज करना पड़ेगा। बट ये क्वेश्चन थोड़ा सा आगे का है यार, ये क्वेश्चन थोड़ा सा आगे का, पहले तो आपको GATE निकालना है, उसके बाद फिर आपके सामने ये क्वेश्चन आता है।
How to deal with exam failure. देखो मैं ये तो नहीं बोलूँगा कि भाई डर नहीं लगता, डर ऑब्वियसली सबको लगता है, इसमें तो कोई वाली बात नहीं है, बट फेलियर को कैसे डील करना है इसके लिए ना यार ऐसा है, ये कहाँ <clears throat> ये कहाँ पे आता है ये वाला फेलियर वाला डर? ये फेलियर वाला डर तब आता है जब आप क्वेश्चंस बना रहे हो, ठीक है, और नहीं बन रहा हो, आप क्लास अटेंड कर रहे हो और फैकल्टी ने कुछ क्वेश्चन पूछा, बहुत सारे लोगों ने आंसर दे दिया और आपने गलत आंसर दिया या आपका आंसर ही नहीं आया, ठीक है, या फिर एग्जाम जैसे जैसे आ, पास आ रहा है तो हम नर्वस होना चालू हो जाते हैं, हमको डर लगना चालू हो जाता है, अब व्हाट अगर नहीं हुआ तो व्हाट इफ, ये जो व्हाट इफ है, व्हाट इफ ये बहुत बड़ा, मतलब ये व्हाट इफ ही आपका फेलियर है। यही आप लोगों का मेन डर है कि हम अपने ऊपर सेल्फ डाउट करना चालू कर देते हैं। ये जो सेल्फ डाउट वाली चीज है, अगेन मैं बोलूँगा सेल्फ मोटिवेशन से ही जाती है कि आपने फर्स्ट स्टेप, फर्स्ट जो डे था आपका क्यों स्टार्ट किया था, और दूसरी चीज जितना ज्यादा आप लोगों का बेसिक क्लियर रहेगा उतना ज्यादा आप लोगों का, आ, मतलब आई मीन जितना ज्यादा कंसेप्ट क्लियर रहेगा उतना ज्यादा जल्दी आप लोगों से क्वेश्चंस बनेंगे, उतना ज्यादा आप इंटरेक्टिव रहोगे, उतना ज्यादा आप फील गुड करोगे। और जब आप फील गुड करना चालू कर दोगे तो ये जो फेलियर वाला डर है ये निकल जाएगा, ठीक है। बट इसके और भी बहुत सारे तरीके हैं जिसका आंसर आ, मैं बोलूँगा कि आपको खुद ढूंढना पड़ेगा। कारण क्योंकि क्या है, हर किसी के लिए मोटिवेशन का फैक्टर अलग होता है, ठीक है, तो ये आप लोगों को ढूंढना है। बट कुछ कुछ तरीके मैं आप लोगों को बता दे रहा हूं। ये जो फेलियर का डर है ना, ये ऐसे दूर होता है। जैसे मैं तो ना, मेरे कोई भी फ्रेंड मेरे से पूछता था डाउट, या अगर उसको पूरा का पूरा क्लास भी समझनी है कि आज सर क्या पढ़ाए थे या मैडम क्या पढ़ाई थी, मैं बिल्कुल भी नहीं झिझकता था, मैं पूरा बैठा के पढ़ा देता था। जब आप दूसरों को एक्सप्लेन करोगे चीजें ना तो कॉन्फिडेंस आता है, और जब कॉन्फिडेंस आता है ना तो ये जो डर वाला पोर्शन है ना ये कम होता जाता है। और फेलियर अगर मतलब जैसे जिन लोगों को ड्रॉप लेना ही पड़ गया तो ठीक है ना यार, अच्छी चीजें एक बार में जरूरी नहीं है तुरंत मिल जाए। आपको अपने, अपनी मेहनत, मेहनत के ऊपर में आपको आ, विश्वास रखना है। Should I leave placement for GATE preparation? मैंने छोड़ा था, मैंने नहीं बैठा था, मैं किसी भी कैंपस प्लेसमेंट में नहीं बैठा था, क्योंकि मुझे पता था मुझे क्या चाहिए। मेरे, मेरा गोल फिक्स था कि मुझे इससे कम तो नहीं चाहिए लाइफ में, वो मुझे एकदम तो डिपेंड करता है। अब आपके कॉलेज, अब आप GATE की प्रिपरेशन कर रहे हो और एकदम डेडिकेटेडली कर रहे हो, बहुत अच्छे से सारी चीजें छोड़ के कर रहे हो, फिर आपके कॉलेज में दो तीन लाख रुपए वाली कंपनी आई है, ठीक है, और उसके लिए आप अपनी GATE की प्रिपरेशन छोड़ रहे हो तो वो कहीं ना कहीं गलत है। और दो नाव में तो यार पैर रख के नहीं चला जा सकता। तो प्लेसमेंट मैंने छोड़ा था, तो मेरे हिसाब से अगर कोई एक्चुअल में सीरियसली अगर कर रहा है तो फिर बिल्कुल छोड़ा जा सकता है यार। जो आप यार देखो क्या है, पैसे तो सब कमा लेंगे, लेकिन ना क्या होता है, सुबह उठने के बाद अगर आपको लग रहा है कि अरे यार मैं फिर ऑफिस जाना है, फिर वही काम करना है, तो मतलब आप कहीं ना कहीं गड़बड़ चल रहा है। आपको वो करना है लाइफ में जो आप एक्चुअल में करना चाहते हैं। अगर आपको पी, आप GATE ज्वाइन ही क्यों किए, आपको एमटेक करना था या पीएसयू जाना था, ये दो रीजन है। उसके लिए अगर यही आपका ड्रीम है तो आप कॉलेज प्लेसमेंट में क्यों बैठोगे यार। और जनरली जो छोटे कॉलेजेस से होते हैं, छोटे प्राइवेट कॉलेजेस से होते हैं, वहाँ वैसे ही उतनी वै, वैसी ही उतनी अच्छी आ, मतलब अच्छी तो नहीं, उतने अच्छे पैकेज वाली कंपनी तो नहीं आती है जनरली, तो छोड़ा जा सकता है मेरे हिसाब से, तो छोड़ा जा सकता है। बट ये डिसीजन आपको लेना है कि क्या आपकी मेहनत में उतना दम है कि आप ये प्लेसमेंट छोड़ रहे हो और इस प्लेसमेंट को छोड़ के आप अपना GATE निकाल लोगे। ये क्वेश्चन आपको अपने आप से पूछना है। Is solving GATE last year question enough for getting a rank? नहीं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बिल्कुल भी नहीं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ ये बताता है कि अभी तक exam कैसा था, अभी तक एग्जामिनर ने क्या क्वेश्चन, एग्जामिनर का क्या माइंडसेट रहा है, वो किस तरफ स्टूडेंट को डाइवर्ट करना चाह रहा है, किस तरीके से आ, वो तीन घंटे को वो मैनेज कराना चाह रहा है, वो है। बट ये यूनिवर्सिटी exam नहीं है ना, तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से आप लोगों को सिर्फ ये पता चलेगा कि कैसे क्वेश्चंस आते हैं। लेकिन ये GATE exam है, यहाँ पे हर साल चीजें चेंज होती है। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बनाना है, वो तो बनाना ही है, मतलब इसमें ऑप्शन नहीं है कि मैं बनाऊं या ना बनाऊं, बनाना ही है। बट सिर्फ इसके बनाने से चीजें हो जाएगी नहीं। ये आपके, अगर आप लोग जैसे कंसेप्ट पढ़ लिए, उसके ऊपर प्रैक्टिस क्वेश्चन बना लिए, उसके बाद आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो आपको समझ में आता है, आप देख पाते हैं कि आप कितने पानी में हैं। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बस एक अपने आप को जज करने के लिए और exam को समझने के लिए है कि exam क्या है, ये जो जिस exam को हम दे रहे हैं इसकी फितरत क्या है, किस तरीके से बिहेव करता है ये, उसके लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होता है। बट इससे रैंक, अगर सिर्फ इसी से रैंक नहीं आएगी, इसके साथ साथ प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, कंसेप्ट समझने पड़ेंगे।
How much time is enough for GATE exam preparation? How much time is enough? Second year में स्टार्ट कर रहे हो, गुड इनफ। थर्ड ईयर में कर रहे हो, गुड इनफ। लास्ट ईयर में कर रहे हो, गुड इनफ। डिपेंड करता है कि जितना टाइम आप दे रहे हैं, क्या आप पूरी ईमानदारी से दे रहे हैं। एक साल प्रिपेयर करके भी सिंगल डिजिट रैंक वाले लोग हैं, तीन साल प्रिपेयर करके भी ट्रिपल डिजिट रैंक नहीं ला पाते हैं लोग। कंसिस्टेंसी नहीं होती है, ईमानदारी से नहीं पढ़ रहे होते हैं, ठीक है। या फिर जिन लोग एक साल में ही निकाले वो देश दुनिया सब चीज से दूर हो गए और सिर्फ एक ही फोकस रखे। उस समय उनको गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड याद नहीं आ रहा है, बर्थडे याद नहीं आ रहा है, दिवाली ईद क्रिसमस याद नहीं आ रहा है, शादी कुछ याद नहीं आ रहा है। उस समय सिर्फ और सिर्फ GATE याद है, उसके अलावा कुछ नहीं। तो कितना डेडिकेशन है उस पर डिपेंड करता है कि आपको कितना टाइम लग रहा है। बट एक साल लगता है यार, एक साल लगता है। कुछ लोग इससे थोड़ा कम में भी निकाल लेते हैं, बट एक साल आइडियल टाइम है। एक साल, डेढ़ साल, एक साल, डेढ़ साल, एक साल में निकल जाता है। बट अगर sooner the better. Third year, अगर कोई थर्ड ईयर में मतलब फिफ्थ सेमेस्टर से स्टार्ट कर लेता है ना, तो वो बहुत अच्छा टाइम है। Fifth semester is the best time मेरे हिसाब से। Fifth semester is the best time to start. But ऐसा नहीं है कि ज-, जो ऑलरेडी सेवन सेमेस्टर में आ गए हैं वो डीमोटिवेट मत हो जाइए, या जिनका इंजीनियरिंग खत्म हो गया वो डीमोटिवेट मत हो जाइए। एक साल ड्रॉप ले रहे हैं ना, एक साल is enough, one year is enough. But वो वन ईयर में आप सिर्फ GATE ही कर रहे हैं, है ना। बैंक और, अ, पीएससी की तैयारी भी उसी में मिक्स कर दिए और तब, तब गड़बड़ है चीजें। एक साल दे रहे हैं ना तो ईमानदारी से दीजिए, वो एक साल में हो जाएगा। How to improve productivity. सबसे पहले तो मोबाइल है, उसको, उसको जितने डिस्ट्रैक्शंस हैं उसको दूर कर दीजिए। डिस्ट्रैक्शन सिर्फ मोबाइल ही नहीं है, हम लोग तो सिर्फ मोबाइल को ब्लेम कर रहे होते हैं, ठीक है। और बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो डिस्ट्रैक्शन की होती है। आपके रूम में, आपके घर में, आसपास बहुत कुछ होता है जो आपको डिस्ट्रैक्ट कर रहा होता है। यार कोई भी काम नहीं करने के लिए बहुत सारे रीजन होते हैं और करने के लिए सिर्फ एक रीजन होता है, सिर्फ एक ही रीजन होता है और आपको सिर्फ उस एक ही रीजन को पकड़ के रखना है, ठीक है। तो प्रोडक्टिविटी कैसे आएगी? प्रोडक्टिविटी सिर्फ और सिर्फ आएगी कंसंट्रेशन से। जब आप कंसेप्ट को पढ़ रहे हैं तो आप उसके ऊपर ध्यान दीजिए, उसको पूरा फोकस, एक बार में दो चीजें मत करिए। मल्टीटास्किंग बोला जाता है, ये तो अच्छी स्टूडेंट है, अच्छा स्टूडेंट है, मल्टीटास्किंग करता है। Multitasking is a myth, multitasking जैसी कोई चीज होती ही नहीं है, ठीक है। वो आपका ध्यान डाइवर्ट होता ही है, आपका ब्रेन प्रायोरिटाइज कर रहा होता है, बस आपका ब्रेन ना जल्दी जल्दी शिफ्ट कर रहा होता है, अभी ये प्रायोरिटी अभी वो प्रायोरिटी, बट मल्टीटास्किंग कुछ नहीं होता है। एक बार में दो चीजें नहीं होती है, एक बार में तो एक ही चीजें होती है। तो कंसंट्रेशन से ही आपकी प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी। और बताता हूं, जब आप क्वेश्चन शुरू में बना रहे हैं ना, तो फोकस ये करिए कि आंसर आपका सही है, जल्दी आए नहीं, सही आए। जल्दी आए एग्जाम के समय का है, उसके ऊपर भी हम डिस्कस करेंगे। बट शुरू में जब आप कंसेप्ट पढ़ रहे हैं ना, तो जो बेस बना रहे हैं उसमें टाइम दीजिए, टेक योर टाइम, ठीक है। लेकिन बेस बनाने में फॉर्मूला नहीं रटना है ना यार, यहाँ फॉर्मूला रट के नहीं बनाना है, को बेस बनाना है। तो जब आप कंसेप्ट पढ़ रहे हैं तो कंसेप्ट के ऊपर टाइम दीजिएगा। How to avoid distraction during GATE exam preparation, ये अभी मोर और लेस सिमिलर क्वेश्चन हो गया कि डिस्ट्रैक्शन, डिस्ट्रैक्शन तो यार वही है कि आपको अपना गोल याद होना चाहिए, आप क्यों कर रहे हैं, ठीक है। तो वो हर समय ना वो जो डिस्ट्रैक्शन आपको वापस खींच के, डिस्ट्रैक्शन से आप अपने आप को वापस खींच के सिर्फ और सिर्फ उस गोल की वजह से ही लेके आ पाएंगे। तो वो आपको बहुत सारे लोग हैं, जैसे मैं, मेरा एक फ्रेंड है, ठीक है, वो यूपीएससी की तैयारी कर रहा है, ठीक है, आ, तो वो कैसे करता है, उसको मोबाइल मतलब नेट सर्फिंग की बहुत ज़्यादा आदत हो गई थी। तो उसने क्या काम किया, उसने अपने मोबाइल में ही ना साइड में ही चिपका दिया, मतलब एक स्टिकर लगा दिया। तो वो जब भी अब वो नेट सर्फिंग करता है तो बाजू में उसके यूपीएससी एआईआर वन ऐसा लिखा होता है, तो वो दिख रहा होता है उसको सारे दिन। तो ये अपने अपने ट्रिक्स हैं यार, मतलब करने के। आप कहीं भी लिख सकते हैं, अपने हर नोट पे लिख सकते हैं, अपने सेलफोन पे लिख सकते हैं, वॉल पे लिख सकते हैं, जहां लोगों ने टॉय, मैं, मैं तो बता रहा हूँ, मैं तो <laughs> मैंने तो हमने टॉयलेट में भी लिख के रखा था, लिख के रख रखा था GATE all India rank one, नहीं आया ऑब्वियसली, बट मेरा टारगेट जो था वो मैंने लिख के रखा था। तो हर जगह वो चीज लिख के रखो ताकि आप जहां जैसे भी थोड़ा भी डिस्ट्रैक्ट हो रहे हो ना, कहीं ना कहीं वो चीज आपको दिख जाए और आप अपने आप अपनी सीट पे वापस जाके बैठ जाओ। ये एक जो मेरे लिए काम की थी जो चीज वो है। How to read, revise and retain concept, practice, practice करना पड़ेगा।
रिवाइज करने का मैंने आप लोगों को तरीका बताया। पहला जो है, पहला पूरा जो पहला रिवीजन करेंगे तो सीरियली करिएगा, ठीक है। उसके बाद जब आप रिवीजन कर रहे हैं तो रैंडम पकड़िएगा यूनिट, एक बार में नहीं। क्यों? क्योंकि एग्जाम में आपका 10 के 10 सब्जेक्ट एक बार में आ रहे हैं। उस 3 घंटे में जो 65 क्वेश्चंस है उसमें सारे सब्जेक्ट्स हैं और ऊपर नीचे हैं, और कुछ कुछ क्वेश्चंस तो 2-3 सब्जेक्ट को मिला के बने हुए हैं। तो वो हैबिट डालनी पड़ेगी हमको कि पहले तो सीरियली पढ़ लिए एक बार बैठाने के लिए चीजों को, फिर रैंडम पकड़ना चालू करिए। और दोपहर में अगर एक सब्जेक्ट का रिवीजन कर रहे हैं एक यूनिट का, तो शाम को उसी सब्जेक्ट का मत करिए, दूसरे सब्जेक्ट का करिए, रात को तीसरे सब्जेक्ट का करिए, और अलग-अलग यूनिट का थोड़ा डिफरेंट टाइप का एकदम फ्लेवर रखिए। मिक्स कर करके देखिए चीजों को कि आप जब एक सब्जेक्ट से दूसरे सब्जेक्ट पर ट्रांजिशन कर रहे हैं तो ट्रांजिशन होने के बाद, अच्छा और भी कर सकते हैं आप, 2-3 बुकलेट अपने पास रख लीजिए। जब प्रैक्टिस की बात कर रहा हूं, जब हम, आ, एक बार पूरा कंसेप्ट पढ़ चुके हैं और एक बार सीरियली पूरा रिवाइज कर चुके हैं, है ना, और एक आध टेस्ट सीरीज दे दिए हैं, उसके बाद की बात कर रहा हूं, 2-3 प्रैक्टिस बुक रखिए साथ में, कोई भी एक, किसी भी एक बुक का कोई भी एक पेज खोलिए, उसका कोई भी एक क्वेश्चन बनाइए, तो उसको बंद कर दीजिए, फिर दूसरे सब, दूसरा बुकलेट उठाइए, उसका कोई भी एक क्वेश्चन बनाइए। इससे आप लोगों को ये पता चलेगा कि आप कितना जल्दी स्विच कर पा रहे हैं, आपका ब्रेन कितना जल्दी जल्दी वो जो ट्रांजिशन पीरियड है ना, वो ट्रांजिशन पीरियड कितना कम होता जा रहा है, ये उस पर डिपेंड करता है। How to manage speed and accuracy while solving. Speed और एक्यूरेसी का यार पहले तो ना स्पीड हमको देखना ही नहीं है, ठीक है। जब हम प्रिपरेशन कर रहे हैं उस समय हमको स्पीड के ऊपर तो ध्यान ही नहीं देना है। बहुत सारे आ, मतलब ऐसे टॉपर्स होते हैं यार जो डिजर्व सिंगल डिजिट रैंक कर रहे होते हैं, बट उनका डबल डिजिट या ट्रिपल डिजिट तक वो पहुंच जाते हैं। क्यों पहुंच जाते हैं? जस्ट बिकॉज ऑफ एक्यूरेसी, ठीक है। तो आप लोग शुरू में सिर्फ एक्यूरेसी के ऊपर ध्यान दीजिए, थोड़ा टाइम लीजिए क्वेश्चंस बनाने में, टाइम लेते जाइए, बनाते जाइए, जो स्पीड है ना वो स्पीड अपने आप आएगी। आप स्पीड लाना चाहेंगे तो नहीं आएगी, स्पीड एक्यूरेसी से ही स्पीड आएगी। पहले आप लोग आ, पूरा टाइम दीजिए क्वेश्चंस को, अपने आप वो जो टाइम क्वेश्चन सॉल्व करने का जो टाइम है ना वो कम होते जाता है। कैसे कम होते जाता है? क्योंकि आप बार बार रिवाइज कर रहे होते हैं, तो फॉर्मूले जो है ना, कुछ कुछ के फॉर्मूले बड़े बड़े होते हैं ना, कुछ टॉपिक के फॉर्मूले बड़े होते हैं, तो वो जल्दी जल्दी क्लिक होना चालू हो जाता है, क्योंकि जितने ज्यादा बार आप बना रहे हैं तो स्पीड ऑटोमेटिक आ जाती है। हमको काम करना होता है एक्यूरेसी के ऊपर, एक्यूरेसी आ जाएगी उसके बाद आप स्पीड के ऊपर काम करिए। तो एक्यूरेसी के लिए आप लोगों को क्वेश्चन आराम, सबसे पहले तो यार ठंडे दिमाग से क्वेश्चन पढ़ना होता है, क्वेश्चन क्या पूछ रहा है और क्वेश्चन जो आंसर पूछ रहा है उसका यूनिट क्या है।
ये मतलब ना लोग ना वो बोलते हैं ना हाथी निकल गया और पूंछ अटक गई, वो वाला, वो वाली चीज हो जाती है कि पूरा क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं बट आंसर तो किसी और यूनिट में मांग रहा होता है और हम किसी और यूनिट में, किलोमीटर में मांगा होता है, हम सेंटीमीटर और मीटर में दे देते हैं। तो क्वेश्चन पूरा अच्छे से पढ़िए और जो चार ऑप्शन है उसका जो यूनिट है वो यूनिट के ऊपर आप बिल्कुल ध्यान रखिए। How to crack GATE exam in 2.5 months. Crack, देखो एक डिफरेंस है GATE क्रैक करना और रैंक, अच्छी रैंक लाना। 2.5 मंथ्स में रैंक अच्छी लाना तो मैं नहीं बोलूँगा कि एकदम ज्यादा पॉसिबल है, बहुत ही ज्यादा टफ होगा। मैंने तो अभी तक नहीं देखा है कि किसी ने ढाई महीने में GATE निकाल दिया है, मतलब अच्छा रैंक ले आया है, बट क्रैक कैसे किया जा सकता है। अब अपन लोग क्या होता है, लाइफ में एक रूल चलता है 80-20 रूल। आपकी लाइफ के 80% जो काम होते हैं वो आप 20% मेहनत से कर सकते हैं और जो 20% काम होता है उसके लिए बाकी का 80% एफर्ट लगता है। आपको अगर ढाई महीने में GATE क्लियर करना है, क्लियर करना है सिर्फ, उसकी मैं स्ट्रेटेजी बता सकता हूं जो मैं मेरे हिसाब से इजी सब्जेक्ट्स पकड़िए पहले। 100 मार्क्स का है तो उसमें सबसे पहले आप लोग एप्टीट्यूड और मैथमेटिक्स निकाल दीजिए तुरंत। उसको एप्टीट्यूड और मैथमेटिक्स बहुत ही इजी, इजी आता है GATE exam में, बहुत ज्यादा टफ नहीं आता है दोनों सब्जेक्ट, इसके ऊपर ध्यान दीजिए क्योंकि आपके पास ढाई महीने ही है। ढाई महीने में 10 दिन में आप 10 मार्क्स का तो आराम से प्रिपरेशन कर लेंगे। उसके बाद उन सब्जेक्ट्स को पकड़िए। एक तो सबसे पहले सारे सब्जेक्ट नहीं पढ़ना है, नहीं पढ़ना है, बिल्कुल नहीं पढ़ना है सारे सब्जेक्ट। आप ढाई महीने में प्रिपरेशन कर रहे हैं तो पा-, 4 या 5 सब्जेक्ट ही आपके तैयार हो पाएंगे अच्छे से। 4-5 सब्जेक्ट पकड़ के ही पढ़, अ, तैयारी करिए। उनका वेटेज देखिए किसका exam में ज्यादा, जनरली किसका exam में ज्यादा वेटेज रहता है, उनको पकड़ के तैयारी करिए, तो उससे आप लोग क्रैक कर लेंगे। ठीक है, अगेन मैं बोल रहा हूं क्रैक कर लेंगे, बट रैंक का I can not assure. Crack आप कर सकते हैं 4-5 सब्जेक्ट पकड़ के, और उसमें भी इजी इजी वाले या जो सब्जेक्ट आपके फेवरेट हैं, या जो आपको लगता है कि ये मैं इसके ऊपर कमांडिंग जल्दी कर लूंगा, तो उसके ऊपर आप लोग थोड़ा सा फोकस ज्यादा करिए। सारे सब्जेक्ट्स नहीं पढ़ना है। Must dos for GATE examination in 2.5 months, वही यार आ, कि एक तो ढाई महीने हैं, पहले ही आप लोग अपने लिए टाइम कम कर लिए हैं, और इस ढाई महीने में मेक श्योर it पूरा का पूरा ढाई महीना GATE को ही समर्पित हो। अब इस ढाई महीने में एक आध हफ्ता संडे इवनिंग आफ्टरनून कुछ नहीं होता, ये ढाई महीना मतलब पूरा का पूरा ढाई महीना GATE को ही समर्पित रहे और, अ, सारे सब्जेक्ट्स पे ना ध्यान दिया जाए, इजी सब्जेक्ट्स को ही पकड़ा जाए।
How to manage GATE and state PCS PSC exam preparation, ये यहाँ से मैं मतलब इसके ऊपर बात करना चाहूँगा कि वो स्टेट एग्जामिनेशंस जिनका सिलेबस GATE से मिलता जुलता हो, जहाँ पे टेक्निकल का पोर्शन ज्यादा हो, बहुत सारे स्टेट के एग्जाम्स होते हैं ना जहाँ पे टेक्निकल पोर्शन ज्यादा होता है, तो <clears throat> इसको आ, मतलब कैसे मैनेज करना है, उसको मैनेज करने का यही तरीका है यार। देखो, एक तो सबसे पहले आपका जो GATE की प्रिपरेशन चल रही है उसमें आप जो आपका GATE का सिलेबस है और जो आपका पीएससी का सिलेबस है, जो पीएससी में आ, जो सिलेबस है, ये दोनों में कॉमन क्या है, पहले तो वो कॉमन सब्जेक्ट्स आप निकाल लीजिए, ठीक है। उन कॉमन सब्जेक्ट के ऊपर तो सबसे पहले ज्यादा सबसे ज्यादा फोकस आप करिए, ठीक है। उसके बाद आपको डिसाइड करना है थोड़ी सी प्रायोरिटी वाइज कि क्या आपके लिए प्रायोरिटी ज्यादा है, GATE ज्यादा एग्जाम है या जो स्टेट पीएससी जो टेक्निकल एग्जाम है वो ज्यादा प्रायोरिटी है। उसके अकॉर्डिंग जो डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स हैं उसके अकॉर्डिंग आपको प्रायोरिटाइज करना पड़ेगा। पहले मैं ये वाला सब्जेक्ट पढ़ूं कि पहले ये वाला सब्जेक्ट पढ़ूं, ये डिपेंड करता है कि आपको उसमें से कौन सा सब्जेक्ट आप ज्यादा पसंद करते हैं वैसा। How to get the maximum out of the test series, maximum out of the test series, ये क्या होता है ना, टेस्ट सीरीज तो हम दे देते हैं, हमारा जो भी मार्क्स आ जाता है, टेस्ट सीरीज का एनालिसिस उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना टेस्ट सीरीज देना इंपॉर्टेंट है। अब एनालिसिस कैसे करें? एनालिसिस ऐसे होता है, जो भी आप सब्जेक्ट वाइज टेस्ट सीरीज दिए हैं, मॉक टेस्ट दिए हैं, फुल लेंथ टेस्ट दिए हैं, जो भी दिए हैं, टेस्ट खत्म हो गया ना, ठीक है, जो भी मार्क्स आया है, सबसे पहले अब आप लोग एक तो एग्जाम कैसे देना है वहाँ से मैं स्टार्ट करता हूँ। आप जो भी क्वेश्चन आया, टेस्ट सीरीज चालू किए, एक प्रॉपर कॉपी लेके रखिए, ठीक है, और साफ-साफ सॉल्यूशन बनाना है। मतलब अगर कोई क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं तो इट शुड बी विजिबल, और इतना विजिबल होना चाहिए कि एग्जाम के बाद जब आप उसको रिफर कर रहे हो, या फिर अगर आप उसको बीच में उस कैलकुलेशन को छोड़ के आगे बढ़ गए हो और बाद में वापस वो आपको वहाँ जाना पड़े, तो आपको समझ में आ जाना चाहिए कि आपने क्या लिखा था वहाँ पे, आप क्या लिखना चाह रहे थे, आपके जो स्टेप्स हैं वहाँ पे थोड़ी सा, थोड़ा क्या होता है ना, हड़बड़ी में हम लोग थोड़ा सा गंदी हैंड राइटिंग में इधर उधर प्लस माइनस ऊपर नीचे, इससे क्या होता है, इससे हमारी एक्यूरेसी खराब होती है। क्यों? क्योंकि ना कई बार हम लोग हड़बड़ी में ना और आ, मतलब जल्दी लिखने के चक्कर में प्लस माइनस इधर उधर कर देते हैं। तो जो आप सॉल्यूशन बनाएँगे ना वो थोड़ा सा साफ सुथरा बनाना। और हमारा क्वेश्चन है कि how to get maximum out of the test series, तो सबसे पहले तो यही है कि साफ सुथरा हमको बनाना है एक। दूसरा, जब आप सॉल्यूशन बना लिए हैं, टेस्ट सीरीज खत्म हो गया है आपका, तो सबसे पहले तो आप उन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करिए जिन क्वेश्चन को आपने एग्जाम में नहीं बनाया है, ठीक है, जो अटेम्प्ट नहीं कर पाए वो क्वेश्चंस, एक सबसे पहले उसको बनाइए, ठीक है, बने या ना बने that is a different thing, पहले उसको अटेम्प्ट करिए। दूसरा, उन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करिए जो आपने गलत बनाए हैं, उन क्वेश्चंस को फिर अटेम्प्ट, अटेम्प्ट करिए जो आपने गलत बनाए हैं। फिर अगर आपसे वो वापस गलत बना है या सही बना है, वो आ, देखिए आप, सही बना है तो भी और गलत बना है तो भी, दोनों केसेस में आप वापस उस पेज पे आइए जिस पेज पे आपने ड्यूरिंग द टेस्ट उस क्वेश्चन को सॉल्व किया था। वहां पे आपको देख के समझ में आएगा कि आप एग्जाम के समय सॉल्यूशन करते समय क्या मिस्टेक कर रहे हैं। अगर बन गया तो आपको डेफिनेटली वहां दिख जाएगा कि आपने हड़बड़ी में ये प्लस को इस माइनस कर दिया था, ये ब्रैकेट गलत लगा दिया था, एक एक्स्ट्रा लगा दिया था, ये मल्टीप्लीकेशन गलत हो गया था, ये फॉर्मूला यहाँ पे गलत आ गया था, जो भी रीजन है, जो भी रीजन है, वो जब वो क्लियर कट लिखा रहेगा ना तो वो एनालिसिस बहुत अच्छे से होता है। और थर्ड, जो क्वेश्चंस आप बना लिए हैं उसका सॉल्यूशन अब आप उसमें देखिए कि उसने जो टेस्ट सीरीज में सॉल्यूशन दिया रहता है तो टेस्ट सीरीज वाले ने क्या मेथड यूज किया है, उस वो देखने से ये होगा कि हो सकता है कि क्वेश्चंस थर्टी सेकंड का था बट आपने लगभग लगभग डेढ़ मिनट या दो मिनट लगा दिया, तो वो आप देखिए तो कि थर्टी सेकंड का क्वेश्चन थर्टी सेकंड में ही बनना चाहिए, तो वो एक चीज है। इस तरीके से अपन एनालिसिस कर सकते हैं। और एक चीज छूट गई कि अगर आप लोगों ने कुछ मिस्टेक कर दिया है, कोई फॉर्मूला उस समय आपने गलत बना दिया है, तो मेक श्योर उस फॉर्मूले को आपका जो शॉर्ट नोट्स आपने बनाया है उस शॉर्ट नोट्स में जाके, या अगर आपने वो नहीं लिखा है तो लिखिए, और लिखा है तो उसको हाईलाइट कर दीजिए। How to revise subject wise revision strategies. Subject wise revision strategy तो मैंने ऑलरेडी आप लोगों को बता दिया है कि एक बार में एक सब्जेक्ट पढ़िए या दो सब्जेक्ट पढ़िए, फिर जब तीसरा सब्जेक्ट चालू करेंगे तो इसका रिवीजन पहले हमको सीरियली करना है और फिर रैंडम करना है। What toppers do differently? <laughs> Toppers do differently, accuracy, accuracy के ऊपर, माइंड सेटअप के ऊपर और कॉन्फिडेंस। एक्यूरेसी, माइंड सेटअप और कॉन्फिडेंस, ये तीन चीज का खेल रहता है। जो एक वन टू टेन रैंक, मतलब वन टू नाइन रैंक वाले का होता है, ten to ninety rank, ninety nine rank वाले का होता है और hundred to triple nine rank वाले का होता है। ये तीन तरीके की जो कैटेगरी है, ये, ये चीज का डिफरेंस होता है। सबसे पहला तो भाई माइंड सेटअप, हमको कूल रहना एग्जाम में। एग्जाम टफ आया है exam बहुत इजी आया है। दोनों ही कंडीशन में हमको अपने आप को कूल रखना है। बहुत इजी आ गया है तो हाइप नहीं हो जाना है कि अरे मेरे से तो सब बन रहा है, मैं ही आज का ए I R one हूँ, या मुझसे शुरू के पाँच क्वेश्चंस नहीं बने तो मैं तो गया। जो क्वेश्चन पेपर आप बना रहे हैं, आपने भी उतनी बहुत जी जान से मेहनत की है, जो क्वेश्चन पेपर आपके पास है वही क्वेश्चन पेपर हर एक के पास में है। अगर सब क्वेश्चंस आपसे भी बन रहे हैं तो आप ये भी सोच सकते हैं कि बाकी लोग भी बना रहे होंगे, तो ये आपको डाउन रखेगा, बहुत ज्यादा उड़ने नहीं देगा। और अगर आपसे शुरू के पाँच क्वेश्चंस नहीं बने तो आपको बहुत ज्यादा नीचे जाने भी नहीं देगा, आपको बराबर में ही रखेगा कि भाई बाकी लोगों के पास भी यही क्वेश्चन पेपर है, हो सकता है इस साल बहुत टफ क्वेश्चन पेपर सेट हुआ हो। तो अपने आप को जो अपना माइंड सेटअप है उसको दोनों ही कंडीशन में बैलेंस आउट रखना है। How to stay focus during the और इन एग्जामिनेशन, एक तो लाइट खा के जाइएगा यार, ठीक है, हम बहुत ज़्यादा खा के चले जाते हैं या फिर भूखे पेट चले जाते हैं, ये दोनों ही चीज़ें ठीक नहीं है, क्योंकि भूख भी लगते रहेगी तो भी वो डिस्ट्रैक्शन है, और बहुत ज़्यादा खा के गए तो वो थोड़ा सा डिजीनेस फील होता है, वो भी एक डिस्ट्रैक्शन है। एक दूसरा, आप लोगों का जो भी टाइम शेड्यूल है, अगर मॉर्निंग सेशन है या आफ्टरनून सेशन है, उसके अकॉर्डिंग अपने ब्रेन को आप लोग लास्ट एक मंथ से प्रिपेयर करना है। सपोज एक फरवरी को आप लोगों को सेकंड शिफ्ट में आपका एग्जाम है, तो मेक श्योर आप एक जनवरी से दो बजे से पांच बजे तक सुपर एक्टिव रहना चाहिए। सुपर एक्टिव रखिए अपने आप को दो बजे से पांच बजे तक। दो बजे से पांच बजे तक रोज एग्जाम दीजिए, पूरे तीस के तीस दिन, मतलब कम से कम बीस दिन तो कम से कम एग्जाम आप दीजिए ही दीजिए। तो आपको उस ड्यूरेशन में क्या होगा, आपका ब्रेन वैसा सेट हो जाएगा। उस ड्यूरेशन में जैसे क्या होता है यार, जिन लोग हम एग्जाम्पल ले सकते हैं, जिन लोग नाइट में स्टडी करते हैं, जो लोग रात को पढ़ने की जिनकी आदत होती है, दिन में सोने की आदत होती है, तो वो उनके लिए बहुत बड़ी चीज नहीं हो जाती। बट जब वो अगर कंपेयर करते हैं जिन लोग मॉर्निंग स्टडी करते हैं, तो उन लोग के लिए नाइट में जगना बहुत टफ हो जाता है। तो वो हम हमारे ब्रेन को उस तरीके से सिखाए होते हैं कि भैया तुमको इस ड्यूरेशन में इतने टाइम के बाद तुमको आराम करना है, इतने टाइम के बाद तुमको काम करना है। वो ऐसा हम हैबिट डाल रहे होते हैं हमारे ब्रेन को। तो जैसी हम हैबिट डालते हैं वैसा ब्रेन हमारा हैबिट पकड़ लेता है। वैसा ही एग्जाम के टाइम है कि अगर आपका आफ्टरनून सेशन का है तो मेक श्योर आप दो से पांच बजे तक सुपर एक्टिव रहें। मॉर्निंग सेशन है तो nine to twelve super active. ये आदत डालना पड़ेगा लास्ट के एक मंथ में। और ट्राई करिए, क्योंकि वो जनवरी के आसपास ही आ, ये आता है आई गेस एडमिट कार्ड, तो लगभग तो उतना टाइम आपको आराम से सफिशिएंट टाइम मिलेगा कि आप अपने ब्रेन को उस तरीके से तैयार कर सके कि आपका जो एग्जाम का सेशन है उस समय आप अपने ब्रेन को सुपर एक्टिव रख सकें।
How to improve your rank in last three months. Last three months में रैंक अपना इंप्रूव होगा, वो ऐसे होगा कि एक तो आपको ज्यादा से ज्यादा टेस्ट सीरीज देना है, उनका एनालिसिस करना है। दो, एक्यूरेसी के ऊपर अपना काम करना है। लास्ट तीन महीने में ऐसे करिए कि सबसे पहले आप लोग सब्जेक्ट वाइज टेस्ट देना चालू करिए, फिर मिक्स सब्जेक्ट का टेस्ट दीजिए, मॉर्निंग में दूसरा टेस्ट दिए, शाम को अलग टेस्ट दिए, फिर फुल लेंथ टेस्ट देना चालू करिए और मॉक टेस्ट दीजिए। ये लास्ट तीन मंथ का आप लोगों को पूरा स्ट्रेटेजी बनाना पड़ेगा। एक तो ये ध्यान, ये कोशिश करिएगा कि लास्ट तीन मंथ में आप नया सब्जेक्ट ना चालू करो, ये मेरा एक सजेशन रहेगा। ल-, मतलब अगर जैसे आप लोगों का फरवरी में है तो अक्टूबर स्टार्ट होने पर आप लोगों का सारा सब्जेक्ट एक एक बार कंप्लीट हो जाना चाहिए रिवीजन के साथ, नहीं तो एटलीस्ट एक बार तो कंप्लीट हो जाना चाहिए प्रैक्टिस के साथ में, प्रैक्टिस बुकलेट के साथ में। लास्ट के तीन महीने में आप लोगों को ये करना है कि एक, एक टेबल बनाइए, एक बड़ा चार्ट पेपर लेके आप लोग टेबल बना सकते हैं कि इस, इस मंथ को में मैं देखो हर, हर वीक में जैसे अगर आप लोगों का सब्जेक्ट कंप्लीट हो गया है तो हर वीक में हर एक सब्जेक्ट रिवाइज तो हो जाना चाहिए, नहीं हुआ है तो एटलीस्ट हर 15 डेज में एक, हर एक सब्जेक्ट एक एक बार रिवाइज हो जाना चाहिए। नहीं भी हो रहा है तो लास्ट तीन महीने का जो 90 डेज का जो स्ट्रेटेजी है आप लोग डे वाइज लास्ट पूरे ती-, 90 दिन का नहीं बना सकते, क्योंकि जो लास्ट 30 डेज होते हैं ना उसकी स्ट्रेटेजी अलग होती है, और जो लास्ट तीन महीने में जो शुरू के दो महीने होते हैं उसकी स्ट्रेटेजी अलग होती है। लास्ट वाले दिन का तो मैं बता दिया कि आपको ब-, ज्यादा से ज्यादा टेस्ट सीरीज देना है और अपने माइंड को वैसा उस, अ, ड्यूरेशन के अकॉर्डिंग सेट करना है। बट जो लास्ट के जो मतलब, अ, अ, जो तीन मंथ में जो शुरू के जो दो मंथ है उन दो मंथ में आप अपने आप को ना मिक्स करने की कोशिश करिए, कितना ज्यादा आप स्विचिंग कर सकते हैं फटाफट फटाफट एक सब्जेक्ट से दूसरे सब्जेक्ट, और एनालिसिस पे पूरा का पूरा ध्यान आप लोग एनालिसिस पे रखिए कि आप लोगों ने अगर जैसे कोई कन-, कोई क्वेश्चन अगर आपसे मिस्टेक हुआ है ना तो उसके, उसका कंसेप्ट को आप वापस से रिवाइज करिए। आपको कंसेप्ट आता है लेकिन एक बार वापस से उस कंसेप्ट को रिवाइज करिए, तो हो सकता है आपको कहीं ना कहीं कुछ चीज, कुछ छोटी सी चीज आपको मिल जाएगी जो आपके लिए एडिशनल पॉइंट रहेगी। उसके अलावा तो यार लास्ट थ्री मंथ्स में आई गेस, uh, नहीं, इतनी ही चीजें हैं जो आपको मेजरली फोकस करना है। तो ये ध्यान में रखिएगा कि लास्ट तीन महीने में शुरू के दो महीने की तैया-, तैयारी करने का तरीका थोड़ा अलग है और लास्ट जो प्रॉपर मंथ है वो तो एकदम ही अलग रहेगा।
Dos and don'ts for GATE preparation. Confidence तो रखिएगा, एक साथ बहुत सारी चीजें मत करिएगा, ठीक है। और नेगेटिव लोगों से दूर रहिए कि GATE तो नहीं निकलता है, दस सब्जेक्ट है, एक बार में कैसे करोगे, रैंक नहीं आता है, प्लेसमेंट नहीं हो रही है, और ये सब जितनी भी नेगेटिव चीज़ें हैं, भाई आपने तैयारी ही इसलिए चालू की थी क्योंकि आपको इसकी अच्छी चीज़ें पता है। ये सब चीज़ आपने स्टडी करने के बाद ही आपने इसमें इस इसमें कूदे थे आप, ठीक है। तो अब आप लोग को नेगेटिव लोगों से दूर रहना एक तो सबसे बड़ा डूज है कि नेगेटिव दो लोगों से दूर रहना है बहुत ज़्यादा, और कंटिन्यूअस प्रिपरेशन करना है कंसिस्टेंसी के साथ में। आज 12 घंटा पढ़ लिए, दो दिन नहीं पढ़े, फिर 12 घंटा पढ़ लिए, फिर दो दिन नहीं पढ़े, नहीं, ऐसा नहीं करना है। रोज पढ़ना है। आठ घंटे की ताकत है ना, आठ घंटा पढ़िए। दस घंटे की ताकत है, दस घंटा पढ़िए। छह घंटे की ताकत है, छह घंटा पढ़िए, लेकिन छह घंटा पढ़िए। बीमार है, बर्थडे है, गर्लफ्रेंड से बॉयफ्रेंड से मिलने जाना है, घर में शादी है, दिवाली, कुछ भी नहीं, पढ़ना है तो पढ़ना है। कंसिस्टेंसी, बिल्कुल भी किसी भी कंडीशन में कंसिस्टेंसी खराब मत करिएगा। फ्लो टूट जाता है और वो फ्लो वापस आने में थोड़ा तो टाइम लगता है। ये तो हम डिस्कस कर लिए, accuracy and speed go hand in hand. Best timing to revise and practice. यार ऐसा कोई रिवाइज करने का तो टाइम नहीं है और प्रैक्टिस करने का कोई टाइम नहीं है, आपको डे वन से चालू करना है। जैसा पहले, जैसे ही पहला सब्जेक्ट खत्म हुआ दूसरा चालू किए, पहले का रिवीजन करना है, तीसरा किए पहले और दूसरे का करना है, चौथा किए पहले दूसरे तीसरे का करना है। रिवीजन भी शुरू से लेके चलना है, रिवीजन भी छोड़ना नहीं है, किसी भी सब्जेक्ट को छोड़ना नहीं है। जो सब्जेक्ट छोड़ोगे वो ठंडे बस्ते में जाना चालू हो जाएगा। I guess we are out of questions.
I think we are done. Thank you so much sir, इतने सारे वैल्यूएबल क्वेश्चंस का आंसर देने के लिए और अपना इतना टाइम देने के लिए हम लोगों को। एंड आई थिंक आप लोगों को भी ऐसा लग रहा होगा कि हम लोगों ने पूरा जो आपका डाउट था वो क्लियर कर लिया। फिर भी इसके बाद कुछ बच जाता है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बता दीजिएगा। Thank you, thank you so much sir, आपने अपना इतना वैल्यूएबल टाइम हम लोगों के साथ दिया।
Thank you sir.
और ये जो वीडियो है ये एक्चुअल में आज के aspirants और फ्यूचर के भी aspirants को बहुत ज्यादा हेल्प करने वाला है। तो हम लोग ऐसे ही वीडियोस आप लोगों के लिए लाते रहेंगे। वीडियो पसंद आया हो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। तब तक के लिए bye bye, thank you, have a nice day, thank you sir.